Hey guys, welcome to HS TechZone. तो दोस्तों फाइनली अगर आपके पास भी है यहाँ पर Redmi Note 10 और Redmi Note 10 Pro, तो यहाँ पर जो आपको miui 13 का जो अपडेट है वो बहुत ही जल्दी आपको मिल जाएगा इंडिया के अंदर भी। और यहाँ पर दोस्तों ये जो अपडेट है ये चाइना के अंदर यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर Redmi Note 10 और Redmi Note 10 Pro के बारे में कि इन्हें यहाँ पर जो इंडिया के अंदर जो miui 30 है वो कब तक देखने को मिलेगा। तो चलिए इस करते हैं यहाँ पर वीडियो की शुरुआत। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक जो हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में जो पास वाली नोटिफिकेशन बेल का आइकन आएगा आपने इस पर क्लिक कर देना ताकि आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाए हमारी किसी भी नई वीडियो की। अब दोस्तों अगर बात करते हैं यहाँ पर जो अपडेट्स वगैरह के बारे में, तो भाई जैसे भी कोई भी न्यू अपडेट आती है तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सबसे पहले मैं अपने Telegram के चैनल पर शेयर कर देता हूँ। तो दोस्तों इसलिए आप हमारे Telegram के चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका जो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अब दोस्तों अगर बात करते हैं यहाँ पर miui 13 की, तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी जानते हैं ये लॉन्च हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर जो miui 13 है ये चाइना के अंदर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है, जो एंड्रॉइड 12 पर बेस्ड है। अगर दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर जो miui 13 के अपडेट के बारे में, जो यहाँ पर देखने को मिला है Redmi Note 10 और Redmi Note 10 Pro को, तो यहाँ पर ये जो अपडेट आया है ये ग्लोबल में आया है, साथ में ही यहाँ पर यूरोप में देखने को मिला है। तो दोस्तों अगर आपके पास भी यहाँ पर Redmi Note 10 और Redmi Note 10 Pro है तो आपको अपडेट मिल जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं इंडिया के अंदर जिनके पास फिलहाल Redmi Note 10 Pro या फिर Redmi Note 10 Pro Max है, तो उन्हें यहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट मिला था वो मिला था लास्ट miui 12.5.9.0 का। तो उसके बाद में यहाँ पर जो कोई भी अपडेट नहीं मिला जो एंड्रॉइड 11 पर बेस्ड था। लेकिन भाई अब यहाँ पर जो ग्लोबली जो Redmi Note 10 और Redmi Note 10 Pro दोनों को ही जो अपडेट देखने को मिला है miui 13 का। और यहाँ पर अगर बात करते हैं जो अपडेट की, तो जिनके पास है यहाँ पर Redmi Note 10, तो यहाँ पर जो अपडेट का नाम है वो है यहाँ पर ग्लोबल miui 13.0.1.0 जो Redmi Note 10 के लिए आया। और यहाँ पर सेम ही जो अपडेट आपको यूरोप में देखने को मिला है। अगर इसके बाद में बात करते हैं हम यहाँ पर Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max के बारे में, तो भाई इन्हें भी यहाँ पर जो सेम अपडेट देखने को मिला है जो ग्लोबल में देखने को मिला है miui 13.0.1.0 का, और इसके अलावा यूरोप में भी सेम ही जो अपडेट देखने को मिला है। बात करते हैं जो अपडेट के बारे में, तो भाई ये एक स्टेबल बीटा अपडेट है, जाने कि यहाँ पर केवल कुछ यूजर को ही देखने को मिला है। अगर बात करते हैं कि भाई आपको कब देखने को मिलेगा इंडिया के अंदर, तो दोस्तों मैं बता दूं अभी फिलहाल ये एक टेस्टिंग का वर्जन है और आपको जो इंडिया के अंदर अपडेट है वो अराउंड मिलने में लगभग एक महीने का टाइम लग जाएगा। यानी कि आपको जो अपडेट्स देखने को मिलेंगे इंडिया के अंदर Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max में, और उसे लगभग यहाँ पर टाइम लग जाएगा फरवरी महीने का। यानी कि फरवरी महीने के दौरान से जो आपको इंडिया के अंदर स्टेबल बीटा अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में सभी डिवाइसों को स्टेबल अपडेट्स देखने को मिल जाने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास भी Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro या फिर Redmi Note 10 Pro Max है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही गजब की रही होगी। अब आपको कंफर्म हो गया होगा कि आपको कब तक जो अपडेट आपके डिवाइस में देखने को मिल जाएगा। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर कोई भी अपडेट आएगा तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं सबसे पहले अपने Telegram के चैनल पर शेयर कर दूंगा। जैसे ये इंडिया के अंदर स्टेबल अपडेट्स आएंगे तो आप मेरे Telegram के चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो अब मिलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका दिन शुभ रहे।